फ्रेंड्स, आपके अपने चैनल oilfield technician में आप सभी का स्वागत है। जो लोग इस चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे और लाइक के बटन को प्रेस करें, जिससे कि हर रोज़ नई वीडियो के अपडेट आपको सबसे पहले मिलते रहें। तो आइए दोस्तों, आज हम बातें करते हैं कुछ रिग मॉडल और रिग specification के बारे में, सॉरी। और साथ ही मैं आप लोगों को कुछ अपने बारे में बताना चाहता हूँ। साथ ही मैं भी एक oilfield में काम करने वाला वर्कर हूँ। मैं as a mechanic oil field में काम करता हूँ। मैंने oilfield 2013 में ज्वाइन किया था as a assistant mechanic in production rig. उसके बाद करते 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 मैं थाउजेंड एच पी रिग पे गया, जो E760 है। उसके बाद मैं अभी E V two thousand six Karaikal में काम करता हूँ। तो <clears throat> दोस्तों, मैं भी चाहता हूँ कि मैं भी बाहर जाऊँ दूसरों की तरह, दूसरे जैसे मैं भी सीखना चाहता हूँ। इसके लिए मैं अभी भी पढ़ाई करता हूँ। तो मैं आप लोगों को भी कहता हूँ कि कीप लर्निंग, जिससे आपको आगे काफ़ी सारे क्वेश्चंस के आंसर मिलेंगे। हर चीज़ का आंसर बुक्स में होता है, बुक्स को पढ़िए या तो प्रैक्टिकली करके देखिए। प्रैक्टिकली आपको कुछ चीज़ें कभी-कभी मिलेंगी, कभी-कभी नहीं मिलेंगी, कि लेकिन बुक्स पे आपको हर चीज़ मिल जाएंगे। तो दोस्तों, हम बात करेंगे आज rig model E760 के specification के बारे में, जो कि आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो आज बात करेंगे हम rig मॉडल E760। भाइयों, इसको मैं कुछ तीन चार पार्ट्स में बनाने जा रहा हूँ, ताकि वीडियो कुछ ज़्यादा, बहुत ज़्यादा लंबा भी ना हो जाए। जैसे कि मैं E760 के लिए पार्ट वन और पार्ट टू शायद बना सकता हूँ, या तो अगर पार्ट वन में ही कवर हो जाता है तो मैं पार्ट वन तक ही रखूँगा, और फोर्टीन वन हंड्रेड के लिए भी मैं ऐसा ही करने जा रहा हूँ। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। लेकिन मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल के आइकन को प्रेस करना मत भूलें, और वीडियो पसंद आए तो लाइक के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा भाइयों। चलिए, मॉडल E760, E जो होता है वो इलेक्ट्रिक ड्राइव होता है, और सेवन सिक्सटी जो होता है वो किलो वाट होता है, और एच पी पे उसको थाउजेंड एच पी बोला जाएगा। इसकी जो ड्रिलिंग डेप्थ कैपेसिटी है वो थर्टी सिक्स हंड्रेड मीटर्स है, <clears throat> और ड्रिल पाइप जो साइज़ है फोर एंड हाफ साइज के साथ, इंचेस के साथ। मैक्सिमम लोड जो है कैरी कर सकता है वो वन नाइन्टी टन्स तक वो कैरी कर सकता है। वो नाइन्टी टन आप सोच सकते हैं कितना होता है, लेकिन मैंने इस रिग पे काम किया है तो रिग काफ़ी अच्छी रिग है, और रिग में ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम होता है क्योंकि रिग काफ़ी पुरानी है। ये सारी रिग शायद nineteen eighty seven, eighty three के आसपास के कमीशनिंग रिग है, तो इनमें कुछ प्रॉब्लम्स आते रहते हैं, जिसके वजह से आप एनी टाइम आपके पास कुछ ना कुछ छोटा बड़ा काम रहता है। तो उसके बाद जो हम फोर्टीन हंड्रेड के बारे में इस वीडियो में डिस्कस नहीं करेंगे, we will discuss only about seven sixty. Rig equipment can be divided in five categories. जो रिग इक्विपमेंट होते हैं उनको फाइव कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है।
जो होता है पावर प्रोड्यूसिंग इक्विपमेंट, जो पावर प्रोड्यूसिंग इक्विपमेंट होते हैं वो पावर पैक और कंप्रेसर। फिर होस्टिंग इक्विपमेंट है, होस्टिंग इक्विपमेंट में आपको मिल जाएंगे draw works, crown block, travelling block, hook और एयर विंच। ये सारे होस्टिंग के काम में आते हैं। होस्टिंग मीन्स आप समझ सकते होंगे जो पाइप को अप से डाउन करते हैं उसे होस्टिंग कहते हैं। रोटेटिंग इक्विपमेंट में आप जब आओगे तब आपको रोटरी टेबल मिलेगा, आईआरडी मिलेगा। आईआरडी का मीन्स होता है इंडिपेंडेंट रोटरी ड्राइव। आईआरडी जब इंस्टॉल होता है तो रोटरी ड्राइव को ड्रॉ वर्क से ड्राइव करने की कोई ज़रूरत नहीं होता है, इसके एक सेपरेट मोटर के थ्रू से आई रोटरी टेबल को सीधा आईआरडी से ड्राइव किया जा सकता है। आईआरडी के बारे में हम अगले कुछ टाइम बाद डिस्कस करेंगे। अभी फिर top drive system, top drive system क्या होता है? Top drive system is basically alternative of rotary table. Top drive system जो है वो ऑल्टरनेटिव है रोटरी टेबल का, जिसमें आपको रोटरी टेबल की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। आपको टॉर्क भी रोट टीडीएस में मिल जाता है और रोटेशन भी आपको टीडीएस में मिल जाता है। टीडीएस से आपका काफ़ी टाइम बचता है ड्रिलिंग करने में। ये इसका मेन जो मोटिव है वो है कि रिड्यूसिंग ड्रिलिंग टाइम। फिर आपके पास है स्वीवेल। स्वीवेल जो है वो है आपका ड्रिलिंग जो केली होता है, केली और टॉप ड्राइव दोनों में मिल, मिल जाता है। जो स्वीवेल होता है केली के ऊपर लगा होता है, आपने नो, नोटिस किया होगा, केली के ऊपर का जो पार्ट होता है उसे स्वीवेल कहते हैं। स्वीवेल और केली एक साथ ही होते हैं, लेकिन उनको असेंबल करना पड़ता है। ट्रांसपोर्टेशन में उनको कभी-कभी एक साथ नहीं रखा जा सकता है क्योंकि केली काफ़ी लंबा होता है, करीब बारह मीटर तेरह मीटर का केली होता है। ठीक है। Fluid circulation and condition conditioning equipment. Fluid circulation में आपको मिल जाएगा मड पंप। मड पंप तो आप जानते होंगे जो मड को सर्कुलेट करने के लिए और ड्रिलिंग के लिए यूज़ होता है। थ्रू मड आपको मड मड पंप आपका जो मड है वो ड्रिल स्टिंग पे भेजा जाता है और फ्रॉम बॉटम टू सरफेस उसे पंप किया जाता है। हॉपर होता है, हॉपर जो होता है वो मड मिक्सिंग के काम आता है, जैसे कि आपका बैराइट, बेंटोनाइट, बाकी जो भी केमिकल्स केमिस्ट्री यूज़ करते हैं ड्यूरिंग ड्रिलिंग, उसमें आपको हॉपर की ज़रूरत पड़ती है। डिसेंडर जो है वो एक मड क्लीनिंग इक्विपमेंट है और डिसिल्टर भी सेम मड क्लीनिंग इक्विपमेंट है, बट दोनों के जो फिल्ट्रेशन की माइक्रोन्स है वो थोड़ी अलग अलग है। और डीगेसर जो है वो मड से गैस को सेपरेट करने के लिए यूज़ किया जाता है। मड एजिटेटर जो है वो मड सेटल ना हो जाए इसके लिए मड एजिटेटर का यूज़ किया जाता है। वो कंटिन्यूसली मड एजिटेटर रोटेट होता है और उसको ब्लेंडिंग करते रहता है। उसके बाद आपके पास है मड मिक्सर।